वैसे साथियों, आज 15 दिसंबर की तारिक के साथ एक और संयोग जुड़ा हुगा है, साथ कई लोगों के लिए जानकारी सुखद आस्चेरिय हुगा है, देखे हमारे पुर्वज भी कितनी लंबी सोच रखते थे, कितनी दूर का सोच देखे थे, पुराना सब निकम्मा है, बिकार ऐसी बाते करते हैं न, मैं एक घटना सुनाता हूँ, आज से 118 साल पहले, 118 साल कोई कब समय नहीं होता है, आज से 118 साल पहले, आजी के दिन 15 दिसम्बर को ही, 118 साल पहले 15 दिसम्बर को एहमदाबाद में एक इंडर्स्ट्रियल एक्जिविशन का उद्गार्ण किया गया था, उस जमाने में, और इस एक्जिविशन का मुख्य आकर्षन क्या था, उसका आकर्षन था भानुताप यंत्र, भानु यान सूरिया, याने 118 साल पहले आके हमारे एंट्रपिर्नर्स की सोच देखिए, भानुताप यंत्र, याने सूरिया ताप यंत्र, ये सबसे बड़े आकर्षन का कानन आने भानुताप यंत्र है ने सूर्य की गर्मी से चलने वाला यंत्र है और एक तरह से वो सोलार कुकर की तरह उन्होंने विक्सित क्या था एक सो अठारा साल पहले आज एक सो अठारा साल बात आज पंदरा दिसंबर को ही सूर्य की गर्मी से चलने वाले इतने बड़े रिन्यूबल एनर्जी पार्क आउद्गाटन हो प्या गया इस पार्क में सोलर के साथ साथ पवन उर्जा दोनों से करीब तीस हजार मेगावोट बिजली पैदा करने की शमता होगी इस रिन्यूबल एनर्जी पार्क में करीब करीब देड़ लाग करोड रुपिय का निवेश होगा सोचिए रेगिस्तान की कितनी बड़ी भूमी का सदुपियोग होगा सीमा के साथ पवन चक्कियां लगने से सीमा सुरक्षित भी और अधिक बहतर होगी आम लोगों का बिजिली का बिल कम करने के लिए जिस लक्ष को लेकर के देश चल रहा है उसे भी मदद मिलेगी इस प्रोजेक्ट से किसानों और उद्योगों दोनों को बहुत बड़ा लाब होगा और सबसे बड़ी बार इससे प्रदूशन कम होगा हमारे परियावरण को भी लाब होगा इस रिन्योबल एनर्जी पार्क में जो बिजली बनेगी वो प्रती वर्ष पांच करोड टन कार्बन डायोगसाइड पांच करोड टन कार्बन डायोगसाइड एमिशन उसको रोकने में मदद करेगी और यह जो काम होने वारा है अगर उसको परियावरण के हिसाब से देखना है तो यह काम करीब करीब नव करोड पैड लगाने के बराबर होगा नव करोड पैड यह एनर्जी पार्क भारत में पर केपिटा कार्बन डायोगसाइड एमिशन को भी कम करने में बहुत बड़ा योगदान देगा इससे करीब एक लाख लोगों को रोजगार के नए आउसर भी पपलब दोंगे इसका बहुत बड़ा लाब कचके मेरे युवाओं को होगा